Hello everyone and welcome back to this channel. मैं हूँ आस्था दुबे, आप देख रहे हैं Trade Flock और चलिए बिना किसी देरी से आज की बिजनस और स्टार्ट अप म्यूज शुरू करते हैं प्यूश बंसल को आप में से काफी लोग आप जान गए होंगे जो नहीं जानते हैं उनके लिए मैं बता दू यह लेंस काट के को फाउंडर है और हाल ही मैंने देखा गया था शार्क टैंक पर यह वन आफ दे शाक्स थे इन्होंने आजकल मैं तब काफी स्कूरैंक नहीं नहीं होता था क्योंकि ऑप्रजेंटेशन बैक्सेज नहीं देख सकते तो शाक्टैंड नहीं होता-ता ऐसा इन्होंने बात की है आप हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताईए कि आपको क्या लगता है दूसरी खबर है अशनीर ग्रोवर के बारे में अशनीर ग्रोवर भारत पे के को फांडर है ये भी शाक टैंक पर वन आफ तर शाक्स थे इन्हें मतलब सब लोग ये जाने लगे थे कि ये तो तुमारे एक तरम एकदम से पापा जैसे है जो तुमें डांट देंगे तुरंट एन्वेस ये स्पॉटिफाइपर एक पॉड्कास दे रहे थे उस पर इन्होंने बताया कि इनकी जो ब्लूटल ऑनेस्टी है उसी की वज है प्रोड़क्टर नाम है नौट सी इटू 5G ये जो है एक नया प्रोड़क्ट स्मार्टफोन है इसका बताया रहा है क्यामरा और शांदार होगा अगर आपको स्मार्टफोन के बारे में अपडेट मतलब चाहिए हो तो हमारा एक पार्टनर चैनल है इसका नाम है उसका वीडियो लग जाए या फिर इन्फो में डाल दूँगी तो यू किन गो एंड चेक आउट आट चैनल फोर्ड की एक स्पोक्सपर्सन ने यूटर्स को बताया है कि ये कंसिडर कर रहे हैं कि इंडिया में ये इलेक्ट्रिक वहिकल का मैनुफाक्टरिंग प्लांट ल मुखसान हुआ था लेकिन नाओ आइगेस दे आर कमिंग बाक टू इंडिया कोविड के चलते आयार सीटीसी ने अपने जितनी पी इनकी ट्रेंस थी उसमें खाना देना बंद कर दिया था जनवरी 2022 से 80% आफ ट्रेंस में नोने शुरू कर दिया था कुग्ड मील दुबारा मिलने लगेंगे बजाज ग्रुप के फॉर्मर चेर परसन राहूल बजाज का साटरड़े को निधन हो गया यह 83 साल के थे डॉक्टर ने बताया कि इनका काडिया का ट्रीटमेंट चल रहा था लंग रिलेटेड इशूस भी थी इन्हों इन्हें जो बजाज ग्रुप ने से सोग जताया है वी एड ट्रेट फ्लॉक ऑल्सो एक्स्प्रेस आर सौरो और में हिस सोल रेस्ट इन पीस अंड पावर उबर के सीयों ने कहा है कि नियर फ्यूचर में यह क्रिप्टो करेंसी को आज पेमेंट लेना शुरू कर देंगे इन्होंने कहा है कि जो भी ट्रांजक् अब ही तो उन्होंने का राइट टाइंग नहीं है आप हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताईए कि आपको क्या लगता है जो यह कंपनीज है इन्हें क्रिप्टो करेंसी को आज पेमेंट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए हमने आपको पिछले वीडियो में बताय इसी के प्रोटेस में गुजरात में बजरंग दल के जो लोग हैं उन्होंने प्रोटेस किया के एफसी हुंडे और किया के शोरूम के सामने पोस्ट लगाए जिस पर लिखा गया कि कश्मीर और हमारा है और भारत का एक इंटिग्रल हिस्सा है पीउश गोयल ने एक मीम शेय जा रहा है कि इंडिया ने 2022 के हर दिन में क्या किया उसका जवाब है कि 2022 में हर पांच दिन में इंडिया में एक स्टाटप योनिकॉन बना पीउश गोयल ने बेसिकली बताने की कोशिश की कैसे 2022 में अभी मतलब दो महिने भी नहीं हुए पूरे और 40 योनिकॉन आ गए हैं इंडिया से इस पर उन्होंने अनुपम मितल का वह वाला मीम लगा है जिसमें उन्होंने लिखा कि नाव ओपोजेशन भी लाइक यह कैसे हुसता है यह मैं डाइस्टी भी कर पा रहा हूं आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़ूर बताएगा कि क्या आपको यह मीम फणी लगा